रिश्ते Dil se Dil के आज सेकंड एपिसोड है और चलिए शुरू करते हैं आज का। तो गरिमा जी को अक्कू के लिए चिंता हो रही है तो माँ माँ कहाँ हैं आप? जल्दी नीचे आइए। सिल्वर कलर की महँगी और सुंदर सी साड़ी पहने, चेहरे पर एक गुरूर के साथ, होठों पर रेड कलर की डार्क लिपस्टिक लगाए और खुले बालों के साथ एक रौबदार आवाज़ में फोर्टी टू वर्षीय गरिमा जी ने आवाज़ लगाई। उनके चेहरे पर एक रौब तो हमेशा ही रहता था, पर आज गुस्सा भी था। उनकी आवाज़ सुनकर दामिनी जी, उम्र में लगभग साठ साल, तेज़ी से नीचे आई और बोली, क्या हुआ बेटा, तुम ऐसे ज़ोर ज़ोर से मुझे आवाज़ क्यों लगा रही हो? माँ, अक्कू कहाँ है? गरिमा जी ने गुस्से भरी आवाज़ में कहा तो दामिनी जी हैरानी से बोली, वे तो अपने कॉलेज में होगी। नहीं मॉम, वे कॉलेज में नहीं है। अभी मैंने उसकी प्रोग्रेस जानने के लिए कॉलेज में फ़ोन किया था तो प्रिंसिपल ने बताया कि उसने फिर से क्लास बंक की है। गरिमा जी के वाक पर दामिनी जी ने हैरानी से पूछा, क्या? हाँ हाँ, वो पहले भी कॉलेज बंक कर चुकी है और हमें आज तक ये बात नहीं पता चली। अगर मैं प्रिंसिपल को कॉल नहीं करती तो शायद ये बात मुझे कभी पता नहीं चलती। पर वे गई कहाँ होगी? दामिनी जी ने खुद से ही सवाल करते हुए कहा तो गरिमा जी गुस्से से बोली, वे ज़रूर उस विराज के साथ होगी। माँ, मैंने आपसे कहा था कि उसे इतनी ढील मत दीजिए, मैं तो सारा दिन ऑफिस के काम में बिजी रहती हूँ, पर आप तो उसकी इन हरकतों पर रोक सकती हैं, उसमें उसे कंट्रोल कर सकती थी। दामिनी जी ने उन्हें समझाते हुए कहा, बेटा तुम टेंशन क्यों ले रही हो, विराज एक अच्छा लड़का है। माँ, लोगों की अच्छाई या बुराई उनके चेहरे से दिखाई नहीं देती। यूँ तो देखने में विनीत जी भी बहुत अच्छे और सच्चे लगते थे, लेकिन फिर भी। गरिमा जी गुस्से में सब बोल रही थी कि अचानक रुक गई और अपनी आँखें बंद कर ली। फिर दामिनी जी की तरफ देखकर बोली, सॉरी माँ, लेकिन मैं क्या करूँ, जिस तरह विनीत जी ने मुझे धोखा दिया, मैं नहीं चाहती कि मेरी बेटी के साथ भी कुछ ऐसा हो। डर लगता है मुझे उसके लिए। मैं जानती हूँ कि जब कोई अपना आप को धोखा देता है तो कितनी तकलीफ़ होती है, दिल टूट जाता है। जब हम किसी को जान से ज़्यादा प्यार करते हैं और वे वे हमें सिर्फ तकलीफ़ देता है। मेरे साथ ये हुआ है, मैंने सह लिया, लेकिन अपनी अक्कू के साथ ऐसा कुछ भी नहीं होने दूंगी, कभी नहीं। दामिनी जी गरिमा जी के पास आई और उन्हें गले लगाकर बोली, मुझे माफ़ कर दो बेटा, मेरे बेटे की वजह से दामिनी जी की बात पूरी नहीं हो पाई और उससे पहले ही गरिमा जी उनसे अलग हुई और बोली, नहीं माँ, इसमें आपकी क्या गलती है? मेरे साथ जो भी गलत हुआ उसमें कसूर सिर्फ उस इंसान का था जिसे मैंने बेहद प्यार किया, आपका नहीं, बल्कि आप तो हर कदम पर मेरे साथ खड़ी रही। शायद कोई और माँ होती तो अपने बेटे का ही साथ देती, पर आपने सही को चुना। आप सिर्फ मेरी माँ ही नहीं बल्कि एक बहुत अच्छी सहेली भी हैं, जिसके साथ मैं अपनी हर तकलीफ़ बांट सकती हूँ। इसलिए प्लीज़ आप मुझसे माफ़ी मत मांगिए। दामिनी जी हल्का सा मुस्कुराई और बोली, तो अपनी इस सहेली की एक बात मानोगी? हाँ बोलिए ना। सबसे पहले तो अपने इन कीमती आंसुओं को साफ करो, कहकर उन्होंने गरिमा जी के आंसुओं को पोंछा और फिर बोली, और अक्कू को कुछ मत कहना प्लीज़। माँ, आपकी वजह से आज वह हमारे सिर पर चढ़ गई है। नहीं आज नहीं, अब तो उसकी गलती की सज़ा मिलेगी। नहीं नहीं बेटा, आज माफ़ कर दो, मैं उसे समझाऊंगी, आगे से वे ऐसा कुछ नहीं करेगी। लेकिन माँ, प्लीज़ दामिनी। दामिनी जी ने छोटा सा मुंह बनाकर कहा तो गरिमा जी बोली, अच्छा ठीक है, लेकिन ये आखिरी बार है, उससे कह दीजिएगा कि उस विराज से दूर रहे। मुझे वे सिर्फ एक गोल्ड डिगर लगता है, इसलिए उससे प्यार तो क्या दोस्ती भी ना रखे तो अच्छा है। हाँ ठीक है बाबा, तुम अब जाओ, नहीं तो ऑफिस के लिए देर हो जाएगी। दामिनी जी ने उन्हें जाने के लिए कहा तो एक बार फिर गरिमा जी उनको गले लगा ली और बोली, thank you माँ। जब मुझे सच में एक परिवार की ज़रूरत थी, किसी अपने की ज़रूरत थी, तब आप मेरे पास थी। मुझे हर पल अपने उस तकलीफ़ से बाहर निकालने की कोशिश की। अगर आप नहीं होती तो ना तो मैं खुद को संभाल पाती और ना ही अक्कू को। आज आपकी वजह से मैं इतनी बड़ी बिजनेस वूमेन बन पाई हूँ, आप अपने सपने को पूरा कर पाई हूँ। उसके लिए मैं आपका जितना भी thank you कहूँ वो कम है। दामिनी जी गरिमा जी को खुद से अलग किया और बोली, बेटा मैंने किसी पराये के लिए नहीं, अपनी बच्ची, अपनी गरिमा के लिए किया। और हाँ, हर माँ अपने बच्चे के लिए करती है, तो मैंने भी किया, इसमें thank you कहाँ से आ गया? अब तुम गंगा जमुना मत बहाना शुरू कर देना, जल्दी जाओ वरना लेट हो जाएगा, फिर ऑफिस वालों पर भरास कब निकालोगी? उनकी आखिर वाक पर गरिमा जी हंस दी और उन्हें देखकर दामिनी जी भी। गरिमा जी मुस्कुराते हुए घर से बाहर निकल गई। दामिनी जी वहाँ सोफे पर बैठ गई और बोली, कैसे बताऊँ तुम्हें बेटा कि जो बात तुम्हें इतनी तकलीफ पहुँचा रही है असल में सच ही नहीं है। तुम्हारे विनीत जी ने तुम्हें कोई धोखा नहीं दिया।
पर क्या करूँ, मैं भी हालातों के हाथों मजबूर हूँ और उसकी कसम भी मुझे तुम्हें कुछ बताने नहीं दे रही। आँखों में नमी भरकर दामिनी जी बोल रही थी। इन बातों से उनकी कुछ पुरानी यादें ताज़ा हो गई। माँ, प्लीज़ गरिमा को इस सब के बारे में कुछ मत बताइएगा, प्लीज़। विनीत जी ने दामिनी जी के हाथ हाथों को अपने हाथों में थाम कर कहा तो दामिनी जी रोते हुए बोली, पर कैसे बेटा, कैसे छुपाऊँगी मैं उससे इतना बड़ा सच? नहीं बेटा, मुझसे नहीं हो पाएगा ये। माँ, आप जानती हैं ना कि अगर वे सच गरिमा को पता चला तो उसकी जान भी खतरे में पड़ सकती है। विनीत जी ने दामिनी जी को समझाते हुए कहा तो दामिनी रोते हुए ही बोले, तो क्या तो क्या करूँ, एक बच्चे की ज़िंदगी बचाने के लिए दूसरे को एक गुनाहगार बनने दूँ? तुम्हें समझ क्यों नहीं आ रहा है? तुम्हारे इस झूठ की वजह से आज तुम्हें एक घर छोड़ना पड़ रहा है, अपनी पत्नी, अपनी माँ और अपनी बच्ची से दूर होना पड़ रहा है। उसे सच बता दो बेटा। माँ, मैं आप सबसे दूर रहकर ज़िंदा रह सकता हूँ, लेकिन उसे सच बताकर नहीं रह पाऊँगा। नहीं माँ, वे नहीं बर्दाश्त कर पाएगी उस सच को। मैं भले ही इस घर से दूर जा रहा हूँ, पर आपके दिल से दूर कभी नहीं जाऊँगा। बेटा, मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था कि कभी ऐसा दिन भी आएगा जब मुझे मेरे बेटे को उसके घर से इस तरह दूर होते हुए देखना पड़ेगा, उस पर धोखेबाज का धप्पा लगते हुए देखना पड़ेगा। दामिनी जी की आँखों से आँसू बेहिसाब बहे जा रहे थे। माँ, अब तक आपने गरिमा को अपनी बहू नहीं बेटी माना था, लेकिन अब आपके लेकिन अब आपको उसे अपना बेटा मानना होगा। अगर वह मेरे बारे में कुछ भी गलत कहे, मुझे धोखेबाज बुलाए, कुछ भी उल्टा सीधा शब्द कहे तो प्लीज़ आप उसका साथ दोगी, उसे रोकोगी नहीं और ना ही मेरे पक्ष में बोलोगी। आप भी हमेशा इसी तरह से बात करोगी जैसे मैं एक गुनाहगार हूँ। आप हमेशा गरिमा के साथ खड़ी रहेंगी। लेकिन बेटा, माँ, आपको मेरी कसम ना, ना तो आप उसे ये सच बताएगी बताएँगी और ना ही मेरे पक्ष में बोलेंगी। आपका ये बेटा आपसे एक वचन चाहता है, प्लीज़ इतना कर दीजिए मेरे लिए। विनीत जी के बातें सुनकर दामिनी जी का कलेजा कटा जा रहा था। वो तेज़ी से जाकर उनके गले लग गई। ख्यालों में खोए होने की वजह से उन्हें लगा जैसे विनीत जी उनके आगे ही हैं और वे अब भी गले लगाने की पर किसी की किसी को वहाँ न होने की वजह से उसी स्थिति में रुक गई।
फिर अपने मुंह पर हाथ रखकर ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। क्यों भगवान, क्या बिगाड़ा था हमने, क्या बिगाड़ा था हम सब ने तुम्हारा जो तुम्हें हमें इतनी बड़ी सज़ा दे दी। दामिनी जी रोते हुए भगवान को कोस रही थी।
कहानी पसंद आ रही हो तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट और शेयर ज़रूर करें।